Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में हम अपना घर पे ही वज़न कैसे कम कर सकते हैं वो बताऊंगी। तो आप बहुत ही आसान तरीके से घर पे ही ना अपना बिल्कुल वज़न कम कर सकते हो, साथ साथ में जितना भी आपका लटकता हुआ पेट है उसको आप कम कर सकते हो। तो एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके बहुत ही काम आने वाली है और बहुत ही आपके फ़ायदेमंद होने वाली है recipe. तो आप ना घर के सामान से बहुत ही आसान तरीके से, किचन के सामान से ना वज़न कम कर पाओगे, बहुत ही ईजी तरीका होगा। और साथ साथ में breast fat और साथ साथ में ये स्टमक fat कम करने के लिए बहुत ही अच्छी ड्रिंक है। तो एक बार ये ड्रिंक बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगे। और वीडियो को लाइक करना मत भूलें। ये बहुत ही आसान तरीके से आप अपना ना जितने भी लटकती हुई चर्बी है, लटकता हुआ पेट है, वो बिल्कुल कम कर सकते हो आप बहुत ही आसान तरीके से। केवल आप ना दस दिन में तो इसके आपको फ़ायदे देखने के मिल ही जाएंगे। सात से आठ दिन में ना आप अपना दो से तीन किलो वज़न आराम से कम कर सकते हो। तो आप अगर आपने इसको डेली पिया ना तो आप ना अपना मनचाहा वज़न कम कर सकते हो। ये ड्रिंक अगर आपने रेगुलर यूज़ कर ली ना तो वज़न कम साथ साथ में होगा ही, साथ साथ में कई बीमारियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। तो ये इस ड्रिंक को ना आपको दो टाइम पीना है, मैं आपको बता देती हूँ। एक तो आपको सुबह सुबह पीना है खाली पेट, और फिर आपको पीना है इसको शाम को छः से सात बजे के बीच में। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब आप ये ड्रिंक पियो ना तो आपको ऑयली और शुगर की चीज़ें को स्किप करना है, क्योंकि ना उनमें ज़्यादा fat होता है। और ये ड्रिंक तो आप जब भी इस्तेमाल करोगे तो इसका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आपको ना शुगर की चीज़ें, मीठी की चीज़ें और आपको साथ साथ में ऑयली food को बिल्कुल स्किप कर देना है। तो ये देख सकते हो, बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले ली है अजवाइन और ये मैंने नींबू लिया है। नींबू आपको देसी नींबू का यूज़ करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। मैं आपको कुछ ट्रिक्स भी बता देती हूँ, कुछ टिप भी बता देती हूँ जो आपके weight loss के लिए, जर्नी के लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो आपको कोई डाइटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, खास डाइटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आप खाना खाते हो, आप दो रोटी खाते हो, तीन रोटी खाते हो, तो उसको आपको मील में टुकड़े करके खाना है, डिवाइड करके खाना है। मतलब आप जैसे तीन रोटी खा रहे हो ना, तो आप ना दोपहर में ग्यारह बजे आप एक रोटी खा लीजिए, फिर आप एक दो बजे आपको भूख लगे तब आप एक रोटी खा लीजिए, और फिर आपको और भूख लग रही है, अगर आप तीन रोटी खाते हो तो ना उसको ना टुकड़ों में तोड़ खाओ, उसको तीन चार बजे खा लीजिए तीसरी रोटी को। तो इस तरीके से ना आपको ना भूख भी लगना थोड़ी कम होगी और साथ साथ में ना ये हमारा खाना भी डाइजेस्ट हो जाता है पेट में। अगर आप एक साथ खा लोगे ना तो डाइजेस्ट नहीं हो पाता और वही fat में कन्वर्ट हो जाता है। बट उसकी जगह आप वही खाना ना आप टुकड़ों में तोड़ कर खाओगे तो बहुत ही आसान तरीके से कम भी हो जाएगा, fat भी कम होगा और साथ साथ में वो बिल्कुल आप देख सकते हो पच भी जाएगा, डाइजेस्ट भी हो जाएगा। तो अजवाइन बहुत ही अच्छी सोर्स होने वाली है इस चीज़ के लिए। तो ये देख सकते हो मैंने पानी ले लिया है सबसे पहले। तो पानी भगोने में मैंने एक गिलास के लगभग लिया है। तो पानी को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और ये ड्रिंक आप अगर यूज़ करोगे ना सही ढंग से तो आप अपना वज़न सही में कम कर पाओगे, बहुत ही आसान तरीका होगा। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना और साथ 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 में आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि सुबह आप इस ड्रिंक को पीने के बाद ना आप पंद्रह से बीस मिनट एक्सरसाइज करिए। मैं आपको कोई हैवी वर्कआउट करने के लिए नहीं बोल रही हूँ, बट एक्सरसाइज ना एक ऐसी चीज़ होती है जिससे हमारा वज़न कम करने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है हमारे को।
तो आपको ना कोई भी एक्सरसाइज कर लेनी है दस से पंद्रह मिनट, आपको इतनी एक्सरसाइज करनी है कि पसीने आपकी बॉडी से निकलना स्टार्ट हो जाएँ, हीट पैदा हो आपकी बॉडी में। उससे होता ये है कि ना बिल्कुल वो मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करने में हेल्प करेगा और साथ साथ में ना आपका fat भी रिड्यूस करने में मदद करेगा। तो अजवाइन मैंने चुटकी भर डाल दिया है पानी में। तो अजवाइन का पानी बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है, पर जो भी प्रेग्नेंट है ना लेडी है, उनको ये स्किप है क्योंकि इसकी ना तासीर थोड़ी गर्म होती है। और अगर आपको कोई बीमारी भी है ना तो आप ना एक बार डॉक्टर की सलाह से लीजिए, क्योंकि कोई चीज़ हमारे को नुकसान भी करती है, बट कुछ लोगों को वो फ़ायदा करती है और कुछ लोगों को नुकसान भी करती है। तो जो प्रेग्नेंट लेडी है और मेंस्ट्रुएशन के टाइम में भी इसको स्किप करना चाहिए इस ड्रिंक को। तो मैंने थोड़ी सी इसमें डाली है जीरा, तो जीरा भी चुटकी भर मैंने डाला और अजवाइन भी मैंने चुटकी भर डाली है। तो इसको अच्छी तरीके से उकाल लेंगे। नॉर्मली इसको कोई भी पी सकता है। अगर आपकी कोई बीमारी है तब आप डॉक्टर की सलाह ले सकते हो। अजवाइन फ़ायदा बहुत ही अच्छा करती है। अभी सर्दियाँ भी चल रही हैं तो आप ना ये थोड़े से तासीर गर्म रहती है तो बॉडी को भी इम्यूनिटी बूस्ट करेगी और गर्म रखेगी बॉडी को भी। बट इस ड्रिंक को आपको बनाओ ना तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आपको लेना है अजवाइन और जीरे को। इससे होगा ये कि ना आपकी बॉडी में नुकसान नहीं करेगी पहली बात तो कोई, और दूसरी बात आपका fat भी रिड्यूस करेगी, साथ साथ में जितना भी एक्स्ट्रा चर्बी है उसको बिल्कुल ख़त्म कर देगी ये। और ये बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदा करती है क्योंकि इम्यूनिटी बूस्ट करने में बहुत ही अच्छा काम करती है, मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करती है ये, और साथ साथ में आपके मुंह पे भी ग्लो लाने में स्टार्ट साथ में हेल्प करती है क्योंकि जीरा ना चेहरे पे ग्लो लाना बहुत ही अच्छा, अगर आप जीरे को डेली यूज़ करोगे ना तो चेहरे में ग्लो भी आता है इसको खाने से पीने से। जीरा और अजवाइन एक बार आप इस तरीके से यूज़ कीजिए, आप खुद ही यकीन नहीं मानोगे, हैरान हो जाओगे इसके तरीके देखकर। तो ये देख सकते हो पानी को आपको अच्छी तरीके से तीन से चार मिनट के लिए उबाल लेना है और फिर इसको गुनगुना कर गुनगुना जितना करना है और फिर आपको इसको पीना है। अगर आप 18 से कम हो तो इस ड्रिंक को आप स्किप कर सकते हो और 18 प्लस लोग इसको पी सकते हैं। इस ड्रिंक को मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप 18 के नीचे हो तो आप ना नॉर्मली गुनगुना पानी कर सकते हो और फिर उसमें आप नींबू डालकर या नॉर्मली वैसे स्किप नींबू को स्किप करके भी गुनगुना पानी पी सकते हो अगर आपको fat रिड्यूस करना है तो। तो ये मैंने डाल दिया, आप देख सकते हो। तो ये पानी मैंने इसमें सर्व कर लिया है ग्लास में और अब इसमें ना मैंने थोड़ा सा नींबू डाला है। नींबू जिसको एलर्जी करता है ना वो स्किप कर सकता है बिल्कुल, और जिसको नहीं करता है वो डालिए क्योंकि नींबू बहुत ही अच्छा काम करता है fat रिड्यूस करने के लिए। तो दो से तीन दिन में तो आपको फ़र्क बिल्कुल देखने के लिए मिल जाएगा, बट अगर आप इसको सात से आठ दिन में यूज़ करोगे ना और जो जो मैंने आपको बताया वैसे आप रहोगे तो आपका ना तीन से चार किलो वज़न कम हो जाएगा आराम से। तो अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया मैं आपको दोबारा बोलूँ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। और ये ड्रिंक आप देख सकते हो कितने आसान तरीके से बन के तैयार होती है, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से अपना fat रिड्यूस कर सकते हो। इस ड्रिंक को केवल आपको दो टाइम पीना है और अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा ही जल्दी करना है fat रिड्यूस तो आप इसको तीन टाइम पी सकते हो। पर तीन टाइम यही नहीं है कि आप फुल फुल ग्लास पी रहे हो, आप आधा आधा ग्लास पी सकते हो। और इस ड्रिंक को आप स्टोर करके रख सकते हो, सुबह सुबह आप बना लीजिए और फिर आप इसको तीन टाइम अगर आपको पीना है तो दो टाइम पीना है तो आप उसको स्टोर करके रख सकते हो। फिर आपको जब भी पीना हो ना तो आप गर्म कर सकते हो।
ये ड्रिंक केवल एक दिन तक ही सही रहती है। अगर आपको इसको स्टोर करना है तो आप एक दिन के लिए करिए। ये नहीं है कि आपने इस ड्रिंक को बना लिया बहुत ज़्यादा और आप तीन चार दिन पी रहे हो, वो भी आपके नुकसान कर जाएगी। इसीलिए केवल ये ड्रिंक बना रहे हो तो एक दिन के लिए आपको स्टोर करना है। और आप स्टोर करने के लिए बना रहे हो तो उसमें नींबू नहीं डालना है डालना है आपको। जब भी आप उसको गर्म करो ना, फिर आप उसमें नींबू डालकर पी सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।